हेलो viewers, आज हम सीखेंगे एक अंक का भाग। तो इसके लिए हम लेते हैं एक अंक की संख्या, जिसमें हमने लिया आठ भागा दो, यानी कि आठ में भाग देना है दो से। तो सबसे पहले हम इस तरह की लाइन खींच लेते हैं, जिसमें आठ जो कि हमारा भाज्य है उसको हम यहाँ लिखेंगे, और दो जो कि हमारा भाजक है उसको हम यहाँ लिख लेते हैं। तो ठीक वैसे ही हमने लिख लिया। और इसके बाद जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि हमें दो का पहाड़ा या टेबल याद हो। तो अगर आपको दो का पहाड़ा या टेबल नहीं याद है तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में आके देख सकते हैं। तो ये है दो का टेबल। अब इस दो के टेबल में हमें दो का पहाड़ा ऐसा पढ़ना है कि या तो आठ आए या तो आठ से कम आए। अगर आठ नहीं आता है तो आठ से कम आए। तो शुरू करते हैं। दो एकम दो, दो दूनी चार, दो तिहाई छः, दो चौके आठ, यानी कि चार बार में आठ आ जा रहा है। तो हम यहाँ चार लिख देते हैं और यहाँ हम लिखते हैं आठ। तो वैसे ही हम यहाँ चार लिख दिए और यहाँ हमने लिख दिया आठ। इसके बाद हम क्या करेंगे, ऊपर वाले आठ में से नीचे वाले आठ को घटा देंगे। तो आठ में से आठ घटाएंगे तो क्या आएगा उत्तर हमारा, जीरो। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि हमारा भागफल कितना हो गया, चार, और शेष कितना आ गया, जीरो। यानी कि आठ में भाग देने, दो से भाग देने पे उत्तर हमारा चार आएगा। अब अगला सवाल देखते हैं। नौ भागा तीन, यानी कि नौ में भाग देना है किससे, तीन से। तो ठीक वैसे ही लाइन खींच लेते हैं और नौ को हम यहाँ लिखते हैं और यहाँ हम लिखते हैं तीन को। और इसके बाद जो सबसे ज़रूरी है वह है तीन का टेबल। तो हमने यहाँ तीन का टेबल ले लिया। अब हमें तीन का पहाड़ा ऐसा पढ़ना है कि या तो नौ आए, अगर तीन के पहाड़े में नौ नहीं आता है तो नौ से कम आए। तो शुरू करते हैं। तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन तिरिके नौ, यानी कि तीन का पहाड़ा तीन बार पढ़ने पर कितना आया, नौ। तो चूंकि हमने तीन का पहाड़ा तीन बार पढ़ा तो यहाँ हम लिखते हैं तीन और नौ के नीचे हमने नौ लिख दिया। चूँकि तीन का पहाड़ा तीन बार पढ़ने पे क्या आया, नौ, तो हमने नौ के नीचे नौ लिख देना है। और इसके बाद वही प्रक्रिया अपनानी है, ऊपर वाले नौ में से नीचे वाले नौ को घटा देना है। तो जाहिर सी बात है जब नौ में से नौ को घटाएंगे तो क्या होगा, कुछ भी नहीं बचेगा। तो इस प्रकार हमारा भागफल कितना आया, तीन, और शेष कितना हो गया, शून्य। आइए एक और उदाहरण से इसको समझते हैं। अगला सवाल है आठ भागा चार, यानी कि आठ में भाग देना है किससे? चार से। तो ठीक वैसे ही हम लाइन खींच लेते हैं और इसके बीच में हम आठ लिखते हैं, यानी कि भाज्य हमारा कितना हो गया? आठ, और भाजक हमारा यहाँ चार लिख देते हैं। अब हम चार का टेबल लेते हैं। अब हमें चार के टेबल में चार का पहाड़ा ऐसा पढ़ना है कि या तो आठ आए या तो आठ से कम आए। तो शुरू करते हैं। चार एकम चार, चार दूनी आठ, यानी कि चार का पहाड़ा हम दो बार पढ़ते हैं तो कितना आता है? आठ। तो वैसे ही हम यहाँ लिखते हैं दो और आठ के नीचे हम लिख देंगे आठ, और उसके बाद ऊपर वाले आठ में से नीचे वाले आठ को घटा देंगे। तो जाहिर सी बात है कि आठ में से जब आठ को घटाएंगे तो क्या आएगा? शून्य। तो इस प्रकार हमारा भागफल कितना हो गया? दो, और शेष कितना हो गया? शून्य। आइए एक और सवाल देखते हैं। सात भागा तीन, यानी कि सात में तीन से भाग देना है। तो इसके लिए वैसे ही आकृति खींचेंगे जिसमें हम भाज्य के जगह पे सात लिखते हैं और भाजक के जगह पे हम तीन लिखते हैं, और इसके बाद हम तीन का टेबल लेते हैं। अब हम तीन के टेबल में तीन का पहाड़ा ऐसा पढ़ेंगे कि या तो सात आए, अगर सात नहीं आए तो जो संख्या आए वह सात से कम हो। शुरू करते हैं। तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन तिरिके नौ। अगर तीन का पहाड़ा तीन बार पढ़ते हैं तो क्या हो जाता है? अधिक होता है। तो हम तीन का पहाड़ा केवल दो बार पढ़ेंगे, तीन दूनी छः। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे? दो, क्योंकि हमने तीन का पहाड़ा दो बार पढ़ा है और तीन का पहाड़ा दो बार पढ़ने पे कितना आ रहा है? छः। तो हम सात के नीचे क्या लिखेंगे? छः। तो यहाँ हमने दो लिख दिया और सात के नीचे हमने लिख दिया छः। अब ऊपर वाले सात में से नीचे वाले छः को घटा देंगे। तो सात में से जब छः को घटाएंगे तो कितना शेषफल होगा? एक। तो इस प्रकार हमारा उत्तर क्या हो गया? भागफल हो गया हमारा दो और शेष कितना हो गया? एक। तो यही तरीका सबसे आसान है भाग को हल करने का। ये दो अभ्यास प्रश्न है जिसको आपको हल करके कमेंट में इसका उत्तर लिखना है। पहला सवाल है छः में भाग देना है दो से, और दूसरे सवाल में आठ में भाग देना है तीन से। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और शेयर करें। वीडियो के धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।